अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आप लोग का lubnaskitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ रोल। तो जैसे ये रोल हैं गोश्त के, तो ये मैंने गोश्त लिया है। ये मेरे पास थोड़े सा गोश्त था, उसकी मैंने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली। एक प्याज ले ली, अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट है एक एक चम्मच, और एक चम्मच हल्दी हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और धनिया पाउडर है। नमक आप अपने हिसाब से लीजिए। ये दो टमाटर की प्यूरी है। अब आइए बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने सारी चीज़ें गोश्त में डाल के, कुकर में डाल के और फिर उसके अंदर पानी डाल के फिर मैंने इसे जब तक इतना पकाया जब तक गोश्त और पानी, गोश्त गल गया और पानी सूख गया। तो फिर अब मैंने देखिए ये बनाया, आ, मैदे में नमक और पानी डाल के एक डो तैयार कर लिया है। अब ये मैंने एक प्याज बारीक काट ली है, हरा धनिया और पुदीना काट लिया है और हरी मिर्ची काट ली है और ये आधा नींबू ले लिया है। अब जी देखिए ये गोश्त भी माशाल्लाह से एकदम गल गया था और पानी भी बिल्कुल खुश्क हो गया था। तो ये मैंने उतार लिया है और इसे एक बाउल में निकाल लिया है। तो फिर इसके अंदर हम मिलाएंगे हमारा ये सारा मसाला जो मैंने काट के रख रखा था। फिर इसके ऊपर मैंने ये आधा नींबू का रस निचोड़ा और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। और इसका इस वक्त नमक टेस्ट कर लीजिए और जो कम हो वो डाल दीजिए। जी मैंने फिर दूसरे एक बाउल में लिए हैं तीन अंडे और इसमें डाला मैंने नमक और इसे अच्छी तरीके से फेंट लिया। अब इसके बाद मैंने एक पैन चढ़ाया छोटा सा और उसके अंदर थो छोटी छोटी सी ये अंडे की रोटियां बना के इस तरीके से बना ली हैं, अलट पलट करके थोड़े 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 तेल में, और फिर इसको इस तरीके से बना के रख लीजिए। ये बहुत ही मज़े के होते हैं, आप एक दफ़ा बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। ये देखिए मेरी रोटियां बनके तैयार हो गई हैं। और फिर ये मैंने पेड़े बना लिए हैं अपने आटे के, और ये मेरी रोटियां हैं और ये मेरा मिक्सचर है गोश्त का। अब बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने एक पेड़ा लिया, उसकी रोटी बनाई बारीक एकदम पतली सी रोटी बेल लीजिए। फिर उसके ऊपर अंडे की एक रोटी रखिए, फिर उसके ऊपर डालिए ये मैंने जो मिक्सचर बनाया था गोश्त का, फिर इसको इस तरीके से एक तरफ रखकर फिर हमें इसे मोड़ के रोल बनाने हैं। देखिए जिस तरीके से मैं बना रही हूँ इसी तरीके से आप लोग भी बनाइए। फिर ये इसी तरीके से दूसरी रोटी का भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। और फिर आप लोग इसको हल्के हल्के हाथ से मोड़िए और दोनों साइड से भी इसको मोड़ दीजिए ताकि ये बाहर ना निकले इसका मसाला। तो जी ये बना के मैंने तैयार कर लिए। एक तवा गरम करा, उस तेल डालकर फिर उसके ऊपर ये रोल डाले। अब इसको मैं मीडियम हॉट तवा रखना है। तो फिर उसके बाद इसको आहिस्ता आहिस्ता मैं दोनों तरफ से सेक लूँगी। तो बहुत मज़े के बनते हैं, आप लोग भी ट्राई कीजिए। चारों तरफ से अच्छी तरीके से इसे हल्की हल्की से सेक लीजिए। ज़्यादा डार्क कलर नहीं आना चाहिए, इसी तरीके से सुनहरा कलर आने तक सेक लीजिए। तो आप लोग मेरे तरीके से बनाइए, इंशाल्लाह बहुत पसंद आएंगे आप लोगों को। आप लोग फिर यही रोल बनाना पसंद करेंगे। घर में भी मेरे बहुत पसंद आए सबको। और फिर ये हमने बहुत मज़े से खाए। ऐसे सॉस से, चटनी से, मायोनीज से, आप लोग जिस चीज़ से भी खाना चाहें खाइए। बाकी भी मैंने इसी तरीके से बनाकर सब तैयार कर लीजिए। अब आप लोग देखिए इसे और बनाइए, इंशाल्लाह आप लोगों को पसंद आएगा। और मुझे कमेंट में ज़रूर करके बताइए कि आप लोगों को मेरे रोल कैसे लगे। मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।